कांग्रेस प्रतिनिधि पहुँचा भोपाल संजीत मार्ग पर दोगुनी रफ्तार से बन रहा ओवरब्रिज। एक माह में दो स्लैब डाले, सिर्फ तीस फीसदी काम बाकी। चार साल से चल रहे संजीत मार्ग स्थित ओवरब्रिज निर्माण ने अब गति पकड़ ली है। अक्टूबर में ब्लैक लिस्टेड करने की बजाय ठेकेदार को दूसरा मौका दिया था। अंतिम अवसर पर कार्रवाई के डर के चलते बीते एक माह में ठेकेदार द्वारा दो स्लैब डाल दी गई, जबकि पूर्व में हर माह एक ही स्लैब डाली जा रही थी। मार्च 2023 तक सात और स्लैब डालना बाकी है। अधिकारियों का दावा है कि सत्तर फीसदी काम हो गया है। संभावना है कि समयावधि में काम पूरा हो जाएगा। जानकारी के अनुसार सेतु विकास विभाग ने 2018 में ठेकेदार जे आर अग्रवाल को वर्क ऑर्डर जारी कर काम शुरू करवाया था। कोरोना संक्रमण के दौरान तीन से चार माह काम बंद रहा। ठेकेदार को दिसंबर 2020 में काम पूरा करना था। कोरोना के चलते विभाग ने जुलाई 2021 तक समय दिया। इसके बाद भी ठेकेदार द्वारा काम नहीं किया गया। उसने वापस समय बढ़ाने के लिए आवेदन दिया। विभाग ने मार्च 2022 तक का समय दिया, लेकिन लापरवाह ठेकेदार फिर भी काम नहीं कर पाया। तब विभाग ने कार्रवाई की। हालाँकि इसके बाद एक बार फिर मौका देते हुए विभाग ने अब मार्च 2023 तक अंतिम अवसर दिया है। जानकारी के अनुसार कुल बत्तीस स्लैब में से पूर्व में 25 जा चुके हैं, अब सात और डालना है। अधिकारियों के अनुसार यदि इस दौरान भी ठेकेदार ने कार्य पूरा नहीं किया तो कार्रवाई करते हुए राशि जब्त की जाएगी। तीस गाँव व पंद्रह कॉलोनियों के लोग झेल रहे दिक्कत। Mandsaur से संजीत के बीच मुंदड़ी, जग्गाखेड़ी, नापाखेड़ा, आंकियाविका, बांसखेड़ी, काचरिया सहित तीस गाँव आते हैं। फाटक के दूसरी पार Mandsaur औद्योगिक क्षेत्र, शैक्षणिक संस्थाएँ व पंद्रह से अधिक कॉलोनियाँ हैं। इन गाँवों व कॉलोनियों को Mandsaur से जोड़ने के लिए मुख्य मार्ग बंद है। रहवासियों को काफी परेशान होना पड़ रहा है। सेतु विकास विभाग के एसडीओ प्रवीण नरवरे ने बताया कि लापरवाही बरतने पर ठेकेदार का पूर्व में ही ठेका निरस्त किया था। इसके बाद उसी को अंतिम अवसर प्रदान करते हुए मार्च 2023 तक काम पूरा करने को कहा है। वर्तमान में अभी कोई ठेका निरस्त करने की जानकारी लिखित या मौखिक में मेरे पास नहीं है। ठेकेदार द्वारा कार्य किया जा रहा है। निर्माणाधीन ओवरब्रिज को पूरा करने की मांग को लेकर कांग्रेस के प्रतिनिधिमंडल ने भोपाल स्थित सेतु विकास निगम के मुख्य अभियंता संजय खाने से मुलाकात की। निर्माण जल्द पूरा करने की मांग। निर्माणाधीन ओवरब्रिज को पूरा करने की मांग को लेकर कांग्रेस के प्रतिनिधिमंडल ने भोपाल स्थित सेतु विभाग निगम के मुख्य अभियंता संजय खाने से मुलाकात की। मुलाकात में जिला कांग्रेस प्रवक्ता सुरेश भाटी, मध्य प्रदेश कांग्रेस महामंत्री प्रवीण मांगरिया, रविंद्र पाटीदार व मुकेश बामनिया ने स्नेहनगर फाटक पर निर्माणाधीन ओवरब्रिज के संबंध में मांग पत्र देते हुए वर्तमान स्थिति से अवगत कराने का आग्रह किया।
इस पर मुख्य अभियंता संजय खाने ने बताया कि ठेकेदार द्वारा कार्य में लापरवाही बरतने पर ठेका निरस्त किया जा चुका है। इसी माह टेंडर प्रक्रिया पूर्ण होने का भरोसा दिलाते हुए वर्क ऑर्डर जारी होते ही निर्माण प्रारंभ होने का आश्वासन दिया है। जिला कांग्रेस प्रवक्ता सुरेश भाटी ने मीडिया से चर्चा करते हुए शनिवार को ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर बताया।
लगातार आम नागरिकों की शिकायत थी कि संचित मार्ग पर स्नेह नगर फाटक के पास जो ओवरब्रिज बन रहा है, उसे काफ़ी समय हो गया है और काम रुक रुक के चल रहा है और काफ़ी समय से काम बंद है। इस शिकायत के बाद हमने स्थानीय अधिकारियों से संपर्क किया, लेकिन स्थानीय अधिकारियों ने लोक निर्माण विभाग ने संतोषप्रद जवाब नहीं दिया। हम पिछले दिनों भोपाल प्रवास पर थे। इस दौरान हमने मुख्य अभियंता सेतु विकास निगम के संजय जी खांडे साहब से मुलाकात की और उन्होंने चर्चा में हमें बताया कि हमने टेंडर निरस्त कर दिया और नवीन टेंडर हम करेंगे। इस आधार पर हम लोगों ने हमारी बात स्थानीय मीडिया के सामने रखी, लेकिन बहुत बड़ी विसंगति तो यह सामने आई है कि जो स्थानीय अधिकारी थे वो संभागीय अधिकारी थे, उनका कहना था कि हमने ठेकेदार को एक्सटेंशन दे दिया है, वो कार्य पूरे करने के लिए और भी अवधि दे दी गई है। तो मेरा जब मानना है कि सेतु विकास निगम जैसा बड़ा विभाग, जिसके आला अधिकारी संजय जी खांडे साहब को मालूम नहीं है कि ठेकेदार का ठेका निरस्त नहीं हुआ, एक्सटेंशन दे दिया गया है, तो आप समझ सकते हैं कि कार्य को लेकर के कितनी लापरवाही चल रही है। मेरा ये मानना है काम कोई भी करे, वर्तमान ठेका चले या नवीन ठेका हो, आम नागरिकों की ओर से एक ही मांग मैं करता हूँ कि जल्द से जल्द स्नेह नगर फाटक पर बनने वाले जो ओवरब्रिज है उसका काम पूर्ण किया जाए और आला अधिकारियों को भी चाहिए कि इस मामले में स्थानीय अधिकारियों पर नकेल कसे ताकि पूरी की पूरी जो अव्यवस्था है वो व्यवस्था में तब्दील हो सके।